दोस्तों, camera बंडी करके एक telugu फिल्म आ रही है जो कि netflix पे होगी। इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि एक ऑटो में कोई बंदा camera भूल जाता है और वो ऑटो वाले को मिलता है। वो ऑटो वाला बिल्कुल एक गांव से है और वो camera अपने घर ले जाता है और वो camera अपने गांव के एक छोटे फोटोग्राफर को थमा देता है, जबकि वो छोटे फोटोग्राफर को ये पता नहीं है कि कैमरे का यूज़ क्या है। तो वो उनको बताता है कि ये कैमरे से बड़ी-बड़ी फिल्में बनती है कि जिसमें सुपरस्टार काम करते हैं और वो लोग ये फिल्म बनाते हैं। तो उसके कुछ डायलॉग्स है जिसके सबटाइटल यहाँ पे दिए हुए हैं। तो मैं इंटरेस्टिंग डायलॉग्स का आपको हिंदी में कन्वर्जन करके सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि ये फिल्म telugu में है तो हिंदी में मैं आपको कुछ एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। दोस्तों, ऐसा ही होता है कि जब अनजान कैमरामैन को एक बड़ा camera हाथ लगता है, जैसे कि बंदा इसको पूछ रहा है कि तुम्हारे कैमरे के ऊपर ये जो माइक्रोफोन लगा हुआ है ये किस चीज़ के लिए है, जबकि उसको पता नहीं है इसको माइक्रोफोन बोलते हैं। तो बताता है कि ये जब हाथ में पसीना हो जाए तो पसीना पोंछने के लिए है। ऑटो वाले को एक दिन अपने ऑटो में एक बुड्ढा मिलता है जो कि बताता है कि वो राइटर है। तो ले जाता है कैमरामैन के पास और बोलता है ये राइटर है, बॉलीवुड की बड़ी-बड़ी फिल्में लिखता है और एक हीरो टाइप मटेरियल चाहिए उनको, तो हीरो को ढूंढते हैं। गांव के उस बंदे को भी ताज्जुब लगता है कि वो हीरो बनने वाला होता है और सब्जी वाली को पकड़ के हीरोइन बना देते हैं। यानी कि इनको अपने फिल्म के किरदार में एक हीरो हीरोइन राइटर तो मिल गए, लेकिन फिल्म बनाने के लिए बहुत सारे इक्विपमेंट भी लगते हैं, ये इनको पता नहीं था। इनको ऐसा लगता है कि इस कैमरे से हम बड़े बजट की एक फिल्म बना लेंगे और अपने गांव का उद्धार हो जाएगा और अपना गांव इंटरनेशनल लेवल पे फेमस हो जाएगा। ये लोग इस कैमरे को लेकर फिल्म बनाना स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे हो सफ़ेद लेंस वाला कैमरामैन, यानी कि एक सफ़ेद लेंस है लेकिन उनको ये भी पता नहीं है वो सफ़ेद लेंस से कहाँ पे कैसे शूट करते हैं और वही सफ़ेद लेंस को पकड़ के हैंडल शूट कर रहे हैं। तो दोस्तों, यानी कि फिल्म के लिए एक camera होना ज़रूरी होता है, लेकिन सिर्फ एक camera होना ज़रूरी नहीं होता है। तो जब इनको पता चलता है कि कैमरे में बैटरी भी लगती है और बैटरी के लिए चार्जर, तो गांव में तो लाइट ही नहीं है, बिजली ही नहीं है, तो वो लोग बिजली के लिए भी स्टार्ट करते हैं। फिल्म की lighting के लिए ऑटो की हेडलाइट यूज़ करते हैं, ट्रॉली शूट शॉट के लिए ऑटो को इस्तेमाल करते हैं और क्रेन शॉट के लिए, यानी कि जो जिम्मी शॉट है या क्रेन शॉट है, तो क्रेन शॉट के लिए ये लोग यूज़ कर रहे हैं बैलगाड़ी। जी हाँ दोस्तों, बैलगाड़ी यूज़ करके ये लोग क्रेन बनाते हैं। तो दोस्तों, ये फिल्म लगता है बहुत ही फ़नी होगी, बहुत ही कॉमेडी होगी। तो इस फिल्म को देखने के लिए आपको netflix सब्सक्राइब करना पड़ेगा। netflix पे ये फिल्म आ रही है चौदह मई को। जी हाँ, फोर्टीन मई को ये फिल्म रिलीज़ होने वाली है। अभी इसका टीज़र आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।